प्रशांद किशोर बीजेपी की बी टीम प्रशांद किशोर पर क्यों लग रहा बीजेपी की बी टीम का ठपा क्या मुसल्मानों को समेट नहीं पाए पीके आखिर क्यों पीके की नहीं पार्टी है सवालों के घेरे में राजनीती के असली खिलाडी कहे जाने वाले PK यानि की प्रशान्त किशोर बिहार के दंगल में एंट्री ले चुके हैं लेकिन एंट्री धमाकेदार नहीं रही जियां दरसल प्रशान्त किशोर खुद को BJP की छाया से एक तरह से मुक्त नहीं कर पाएं इसका सीधा असर प्रशान्त किशोर की रैली पर भी पड़ा लेकिन जन सुराज के इस भीड़ कंत्र पर एक नजर डालें तो सबसे चौकाने वाला सच ये सामने आया है कि प्रशान्त किशोर की हड़नीती के अनुसार राज्य के मुस्लिम और यादवों की संख्या उनके मजमे में काफी कम रही पहले रास्टिय जनता दल ने AIMIM पर भी BJP की B टीम होने का आरोप लगाया था इसके बाद प्रशान्त किशोर की जन सुराज पार्टी को भी RJD ने BJP की B टीम करार दिया कहा जाता है कि राजद हर उस पार्टी को BJP की B टीम करार देती है जो मुस्लिम वोट काटती है प्रशान्त किशोर ने भी पहले 75 मुस्लिमों को टिकट देने का वादा किया और फिर बाद में आबादी के अनुसार टिकट देने की रणनीती शामिल की गई इस लिहाज से 42 सीटों पर मुस्लिम उमीदवार खड़ा कर एक तरह से मुस्लिम वोट में सेंधमारी की कोशिश कर डाली है उन्हें ऐसा कहा जा रहा है कहा तो ये भी जा रहा है कि इसी से विफर कर राजद के लोग जन सुराज को BJP की B टीम कहने लगे है चलिए आपको चार वज़र ऐसी बताते हैं जिससे लोगों को लगता है कि PK सच में BJP की B टीम है अब इसे PK का दुरभाग के ही कहेंगे कि मुद्दा आधारी दो सालों तक बिहार की यात्रा करने के बाद भी BJP की B टीम होने का टैग लगने लगा है RJD सांसद मीसा भारती ने विहार की राज़नीती में परशान किशोर को नकारते हुए कहा है कि जन सुराज पार्टी को कुछ पायदा होने वाला नहीं है जनता समझ चुकी है कि भारती जनता पार्टी को फायदा पहुंचाने के लिए प्रशान किशोर अपनी पार्टी बना रहे हैं और वो बीजेपी की बी टीम के रूप में काम कर रहे हैं उन्होंने ये भी कहा कि नितीश कुमार लगातार बिहार में शासन कर रहे हैं और अपने आप को सुशाशन बाबू कहते हैं जब नितीश कुमार बिहार में अपने शाशन काल में एक भी फैक्टरी नहीं खोल पाये तो प्रशान किशोर क्या कर पाएंगे दरसल राज़त का जो यह आरोप है इसकी वज़ब ही है दरसल प्रशान किशोर का अतीत यानि के उनका जो हिस्ट्री रहा है उसके वरतमान के साथ चल रहा है देखा जाए तो बत और रनितकार जब वे उत्तर प्रदेश गए तो कहा जाता है कि प्के ने अपने प्रभाव में रखकर कई नेता मसलन जगदंबिका पाल रीता बीजेपी के लिए काम करते हैं ठीक इसी तरह जब प्रशान किशोर पशिम मंगाल में टीमसी के अरणितकार बनकर गए तो कहा जाता है कि मुकुल राय अरजुन सिंग निशित जैसे नेताओं ने त्रिनमूल कॉंग्रेस छोड़ कर बीजेपी जोईन कर दिया जब पीके पंजाब में अरणिती बनाने गए तो कैप्टन अमरिंदर सिंग ने बीजेपी की शरण ले ली इन प्रसंगू के हवाले से राजनितिक गलियारों में ये संदेश चला गया कि वे बीजेपी के लिए बैटिंग करते हैं एक बार तो खुद राज्य के मुकमंत्री नितीश पिके को बीजेपी के करीब बताते हुए साफ कहा था कि वे बीजेपी के करीबी रहे हमने उन्हें रास्ट्रिय उपाद्यक्ष भी केंद्रिय गिरह मंत्री अमित शाह के कहने पर बनाया था यह अपने आप में बड़ा आरूप था दोस्ते मुसल्मानों को समेट नहीं पाए पीके मतलब पीके की जो राजनीती रहिया वो एक तरह से सभी को सामाजिक हक दिलाने की बाद करते हैं और खासकर मुसल्मानों को भी लेकर चलने की बाद करते हैं कई एक्सपोर्ट्स का मानना है कि तमाम मुस्लिमों को जबरदस्थ हिस्सेदारी देने के बाद भी प्रशांत किशोर अगर मुस्लिम को साधने में असफल रहे तो इसकी वज़या है। एक तो उनका करियर का उत्थांग बीजेपी के साथ हुआ, अमित्ष शाह का करीबी होना भी एक बड़ा कारण दहा है उनके। वैसे भी अगर मुस्लिम वोट पैटर्न को देखें तो वो आज भी ज्यादतर आरजेडी के साथ जुड़ा हुआ है। बड़े लेवल पर बात करें तो वो इंडिया गड़बंदन के साथ। और एक बात बहुत अजीब सा है आप गोर करेंगे तो नितीश कुमार मुस्लिम हिट के लिए अनिक यूजनाओं को लाए। तब भी वे मुसल्मानों का भरोसा नहीं जीत पाए। लेकिन वे अगर राज़त के साथ होते हैं तब उन्हें भी वोट मिलता है मुसल्मानों का। बीजेपी के साथ जाते ही नितीश कुमार के वे फॉलोवर जो मुसलिम हुआ करते हैं वो राज़त की तरफ दुबारा चले जाते हैं। विहार में मुसलिम वोटर का गर्णित अभी भी राज़त के साथ है। तो ऐसे ये चार पॉइंट है जिसकी वज़े से ऐसा लगता है लोगों को कि पीके जो हैं वो बीजेपी की बी टीम है और उन पर ये ठपा लगा हुआ है। और इतना कुछ होने के बाद भी दो साल तक चलने के बाद लगातार जन सुराज के बैनर तले जिस तरीके से उन्होंने पदियातरा करी और गाउं गाउं घुमें। उसके बाद भी ये आरोप लग रहे हैं कि वो बीजेपी की बी टीम हैं। तो कहीं न कहीं ये प्रशान की शोर का एक तरह से फैलियर भी माना जा सकता है। आप क्या कहते हैं दोस्तों इस पूरे मामले पर हमें कॉमेंट में बताएं।